जो इंसान दिन के 24 गंटों में से अपने शरीर को एक घंटा एक घंटा ना दे सके उसे मर जाना चाहिए खिलियो से चुरू से ही मेरा मानना है कि अपनी अच्छी सेहत के जिम्मेदार हम लोग खुद हैं जो इंसान दिन के 24 गंटों में ये बात पहले में दोरा चुका हम फिर दोरा जो इंसान दिन के 24 गंटों में से अपने शरीर को एक घंटा एक घंटा ना दे सके उसे मर जाना चाहिए बात करते हैं अगर कुछ नहीं करो तो मरोगे अब बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टन चीज़ जो है एक्सराइज के साथ उसके hand to hand जाता है वो सही diet maintained रखना है मैं आज भी आपको बताओं फिल्म की shooting पे रोज जाता हूं लेकिन घर का खाना लेकर जाता हूं घर का डबबा लेकर जाता हूं कभी-कभी heroine बोलती है या कोई और बोलता है तुम घर से डबबा लेकर आता है हाँ भाईया मैं घर से ही डबबा लेकर आता हूं मुझे भी याद है आप लोगों को बताओं कि मैं जब मेरे पास इतने पैसे नहीं थे घर से मतलब नहीं लापाता था कभी-कभी कुछ तो मैं पता है क्या करता था उस वक्त केले, पचपन पैसे में आते थे एक छे केले, पचपन या साथ पैसे में केले खरीद के खाले तक हैं, केले को छीलो, उसके अंदर कोई गंदगी नहीं होती है, आप उपर का हिस्सा काट के खालो, अरे यार, डिसिप्लिन मेंटेन रखना हमारे हाथों में हैं, और कोई rocket science नहीं है घर की दाल, रोटी, सबजी और थोड़ा बहुत घी जो कई-कई लोगों को लगता है कि यार बड़ाई असली घी उसमें थोड़ा डालो और देखो वारे न्यारे हो जाएंगे बढ़िया हो जाएगा बोन्स के अंदर ताकत आती है कोई भी डॉक्टर को पूछ लो गयोक से यes टू घर का खाना एक्साइज की बात होगे लेकिन आराम करना भी सबसे बड़िए आराम भी होता है चार घंटे या पांच घंटे नहीं आपको आपके बॉडी सफ़ फंक्शन करने के लिए आपको सबसे ज़्यादा जुरूरी है आराम और वो है 8 गंटा 8 गंटे की नींड और अगर 8 गंटे की नींड आएगी आपका शरीर आपको बहुत साथ देगा चाहे वो कसरत में हो काम में हो दिमाग हो आफिस में आपको बहुत साथ देगा और दूसरी बात ऑफिस से घर पहुंचो तो अपने मोबाइल को दूर रखो परिवार को साथ लाओ, आगे लाओ, करीब लाओ, ट्रस्ट मी यह आपको और प्रोडक्तिव बनाएगा disconnect to reconnect with yourself and your family